Good morning all of you. कल मैंने एक बच्चे से बातचीत की, उम्र लगभग तेईस से या चौबीस वर्ष। उससे बातचीत के सिलसिले में उसने बताया कि मैं काफ़ी फ्रस्ट्रेटेड रहता हूँ या रहती हूँ। तो मैंने पूछा, क्या आपकी किडनी डैमेज है या फिर लीवर फेल्योर है या फिर आपके माँ पिताजी नहीं हैं पृथ्वी पे? तो उसने बोला कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। तो मुझे समझ में नहीं आया ये फ्रस्ट्रेशन, ये डिप्रेशन आज के नवयुवकों को होता क्यों है। मुझे कहीं ना कहीं इसमें ये एक फिलॉसफी का अभाव लगा आज के जनरेशन में। हो सकता है यह मेरा व्यक्तिगत विचार भी हो। आज लोग अगर किसी भी क्षेत्र में कार्यों का संपादन करते हैं प्रोफे-, प्रोफेशनल लाइफ में, तो केवल प्रोफेशनल लाइफ के बारे में ही सोचते हैं, उनका अपना व्यक्तिगत जीवन कुछ नहीं रह जाता। आप जब कभी भी प्रोफेशनल लाइफ में हो तो आपके साथ आपकी हॉबी होनी चाहिए। कुछ समय एजुकेशन पे आप दें, कुछ समय परिवार के साथ दें। इससे होता क्या है कि जब कभी भी किसी भी क्षेत्र में थोड़ी सी असफलता मिलती है तो आपको लगता है कि अन्य क्षेत्र में तो काफ़ी अच्छा मैं कर रहा हूँ। अगर चार तरह के लोगों से मिल रहे हैं, जैसे आपने अगर हॉबी में कार्य कर रहे हैं, एक्सरसाइज में कार्य कर रहे हैं, पठन पाठन में काम कर रहे हैं, और एक आपका प्रोफेशनल लाइफ, तो अगर प्रोफेशनल लाइफ में अगर थोड़ी भी ऊपर नीचे होती है तो उसके बावजूद भी 75% एरिया ऐसा है जहां आप अपने आप को अच्छा कर रहे हैं, चाहे वो एक्सरसाइज ही क्यों ना हो या पढ़ाई ही क्यों ना हो। वैसी स्थिति में आपको फ्रस्ट्रेशन कभी नहीं होगा। लेकिन आज की पीढ़ी को न जाने क्या हो गया है, न उनकी कोई हॉबी है, न उनकी कोई समाज है, न ही उनकी दोस्ती किसी पुस्तकों से है और न ही एक्सरसाइज से, जिसका परिणाम होता है कि केवल प्रोफेशनल लाइफ के कार्य का संपादन करते हैं और किसी भी प्रकार की ऊपर नीचे उसमें होती है तो वो सीधे अपने आप को जिम्मेदार मानते हैं और डिप्रेशन, फ्रस्ट्रेशन जैसे चीज़ में चले जाते हैं। जबकि हमारी सभ्यता और संस्कृति में इस तरह के शब्दों का कोई स्थान नहीं है, न कोई हिंदी के डिक्शनरी में। क्यों? क्यों हम लोगों का एक ही चीज़ मानना है, जो होता है अच्छा होता है और जो होगा अच्छा होगा। शायद हम लोग पश्चिम, पश्चिम की सभ्यता की ओर जाने का ये सबसे बड़ा दुष्प्रभाव अपने लोगों पर पड़ता आ रहा है। याद रखें, अपने जीवन को आठ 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 घंटे के तीन भाग में बांटें। चौबीस घंटे का समय है, आठ तरीके चौबीस, आठ घंटा केवल सोना पे बिताएं, आठ घंटा अपने प्रोफेशनल लाइफ पे बिताएं, आठ घंटे अपनी हॉबी परिवार पे बिताएं।
आठ घंटा सोना है तो सोना ही है, आठ घंटा प्रोफेशनल लाइफ है तो केवल प्रोफेशनल लाइफ, और आठ घंटा मैं अगर हॉबी पर देता हूँ, परिवार पर देता हूँ, समाज पे देता हूँ, तो उसी पे देता हूँ। आप करके देखें, आपके जीवन में कभी भी फ्रस्ट्रेशन जैसी चीज़ कभी नहीं आएगी। जय हिंद।